हेलो डियर स्टूडेंट्स, ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है जो भी इस बार CUET का एग्जाम देने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो में जितने भी आपकी क्वेरीज हैं वो सभी मैं इस वीडियो में कवर करने जा रहा हूं कि can I add more universities, courses, subjects, can I change my address, email ID and name, any additional fee for correction, जब करेक्शन होगी तो क्या उस टाइम पे कोई एक्स्ट्रा चार्ज आपको पे करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है photo and sign not visible. ये कमेंट्स बच्चों के अभी टू थ्री डेज से बहुत ज़्यादा आ रहे हैं कि उन्होंने फॉर्म तो सक्सेसफुली फिल कर दिया है बट उनको फोटो एंड साइन जो है वो पीडीएफ में उनके विजिबल नहीं है, उनको शो नहीं हो रहा है, वहाँ पर क्रॉस आ रहा है। नेक्स्ट है करेक्शन विंडो डेट, ये करेक्शन विंडो की डेट क्या होने वाली है। तो इन सारे क्वेश्चंस का रिप्लाई मैं करने जा रहा हूँ, इन सारी क्वेरीज का रिप्लाई करने जा रहा हूँ इस वीडियो में आगे। बट इससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं बताने जा रहा हूँ आपको, जिसने भी CUET का फॉर्म फिल कर दिया है उनको चाहे इस तरह की क्वेरी हो या ना हो, फिर भी ये वीडियो उनको देखना चाहिए, क्योंकि जो पीडीएफ है बेसिकली जब आपने फॉर्म फिल किया होगा तो वहां पर कुछ इस तरह की आपकी, मैं एक बार पीडीएफ ओपन कर लेता हूं, तो कुछ इस तरह की पीडीएफ आप लोगों के फॉर्म की आप वहां पर डैशबोर्ड पर शो हो रही होगी, उसको जब डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो इस तरह से कुछ वो ओपन होगी। यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट क्या-क्या चीजें चेक कर लेना जिससे कि आपको आगे जिस भी यूनिवर्सिटी में आपने अप्लाई किया है, जिस भी कोर्स के लिए, उसके लिए आप एलिजिबल रहें, आप उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से आउट ना हो। और ये सभी बच्चे चेक कर लेना, और जितने भी आपके क्लासमेट्स हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, जो भी व्हाट्सएप ग्रुप जिनके बने होंगे, या आपके पास किसी फ्रेंड जो आपका CUET का फॉर्म जिसने फिल किया है, आपको इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में, तो उसको भी ये वीडियो का लिंक जरूर शेयर कर देना, जिससे कि जितनी भी क्वेरीज हैं बच्चों की वो सारी सॉल्व हो जाए, किसी भी तरह का कोई डाउट ना रहे, उनका फॉर्म परफेक्टली फिल रहे और वो एलिजिबल रहे जिस भी कोर्स के लिए, जिस भी यूनिवर्सिटी में उन्होंने अप्लाई किया है, उनका फॉर्म रिजेक्ट ना हो। इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि क्या-क्या आपको चेक कर लेना है। ये मिस्टेक बिल्कुल नहीं करना आप लोग। जैसे यहाँ पर ये आप देखिए, इसको मैं साइड से कर लेता हूँ। जब यूनिवर्सिटी एंड सब्जेक्ट सिलेक्शन जब आपने किया होगा तो यहाँ पर देखिए पीडीएफ में वो सारी universities के नेम आ रहे हैं, यहाँ पर वो सारे प्रोग्राम नेम आ रहे हैं जो आपने universities में चूज किए होंगे, और यहाँ पर subjects आ रहे हैं जो बेसिकली आपने आ, लेना है अपने CUET के फॉर्म में कि अगर इस यूनिवर्सिटी में आपको बेसिकली जैसे सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा है, central central university of South Bihar है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा है, इसमें अगर बीटेक करना चाह रहा है कोई बच्चा, या four year BSc in agriculture करना चाह रहा है, बीटेक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करना चाह रहा है, या इधर अब इन इन को, जो बेसिकली ये कोर्सेज के लिए जो डोमेन subjects या लैंग्वेज पेपर जो भी बेसिकली इसको लेना है अपने CUET form में, वो कौन कौन से लेने हैं, वो यहाँ पर ये शो होते हैं सारे। आप ये बहुत ध्यान से देखना, क्योंकि यहाँ पर ये जो पेपर्स हैं जैसे मैथमेटिक्स, फिजिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, अब इन ये जो एग्रीकल्चर, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, इन तीन में से कोई एक रिक्वायर्ड है यहाँ पर इस कोर्स के लिए, और यहाँ मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स इस कोर्स के लिए। अब यहाँ पर देखिए इस बच्चे ने, अब यहाँ पर ही देखिए शो हो रहा है कि जो टेस्ट पेपर है जो आपने अपने फॉर्म में बेसिकली ऐड किए होंगे, CUET form जो आपने फिल किया है, वो टेस्ट पेपर आपके यहाँ शो हो रहे हैं। यहाँ पर basically test paper one two three counting है, यहाँ पर इसके जो भी सब्जेक्ट है वो शो हो रहे हैं। तो अब इस बच्चे ने अप्लाई किया हुआ है, जैसे इस यूनिवर्सिटी में बीटेक इन कंप्यूटर साइंस के लिए ऐड किया इसने ये कोर्स इस यूनिवर्सिटी में, इसके लिए इसको रिक्वायर्ड है मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स, और इधर है फिजिक्स केमिस्ट्री और ये सारा, ठीक है, यहाँ पर मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स। इसने क्या लिया है, टेस्ट पेपर वन में इसने इंग्लिश ले लिया है। बहुत सारे बच्चों ने ऐसे मिस्टेक की है, किसी ने एक ही पेपर ऐड किया है, किसी ने सिक्स पेपर्स ऐड कर दिए, अभी वो करेक्शन आगे करने वाला है, उसमें थ्री पेपर्स वो हटाना चाह रहा है, जिससे कि उसको थ्री पेपर्स ही देना हो पड़े। बट वो ये चीज़ नहीं देख रहा है कि यहाँ पर जो कोर्स उसने ऐड किए हैं जिस भी यूनिवर्सिटी में, उसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है। वहाँ पर बहुत सारे बच्चे मिस्टेक कर रहे हैं और हो सकता है उनका फॉर्म अभी सही से फिल हुआ हो और आगे जब वो करेक्शन करेंगे उस टाइम मिस्टेक कर जाए, क्योंकि जो subjects यहाँ पे रिक्वायर्ड है वो आपको लेना ही लेना है। अब जैसे इसने इंग्लिश ले लिया, इसको इन सब इस इन कोर्स के लिए इस यूनिवर्सिटी में इंग्लिश की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, कहीं भी इंग्लिश या हिंदी लैंग्वेज पेपर नहीं यहाँ पर इनको रिक्वायर्ड है, तो इंग्लिश इनको लेना ही नहीं था। यहाँ पर उन्होंने मैथमेटिक्स, अप्लाइड मैथमेटिक्स लिया है, ये करेक्ट है, ये इनको लेना है, ये करेक्ट है। जनरल टेस्ट की रिक्वायरमेंट ही नहीं है कहीं भी, देख लेना यहाँ पर आप। तो आप अपने पीडीएफ फॉर्म में जब भी आप फॉर्म फिल कर रहा होगा आपने उसके लॉगिन करिए, डैशबोर्ड पर जाइए, पीडीएफ उसके डाउनलोड करके ये चेक कर लीजिए एक बार कि यहाँ पे जो subjects आ रहे हैं वो सारे यहाँ पर अपने आपने अपने जो CUET का फॉर्म फिल किया उसमें ऐड किए हैं या नहीं, नहीं किए हैं तो करेक्शन विंडो ओपन होगी, वहाँ पर ऐड कर लेना। और उसके बाद जो बेसिकली आपने ये सिटी नेम है, जो सेंटर आपने चूज़ किया है, वो सारे सेंटर्स वही यहाँ पर शो हो रहे हैं जो आपने लिए हैं, ये ज़रूर एक बार देख लेना। और ये वीडियो ज़रूर शेयर कर देना उन सभी फ्रेंड्स से जिससे कि सभी की हेल्प हो पाए और किसी भी तरह का कोई मिस्टेक उनके उस फॉर्म में ना रहे और वो किसी भी जिस भी यूनिवर्सिटी में उन्होंने अप्लाई किया उससे वो आउट ना हो, उसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से आउट ना हो। क्लियर? सो अब आ जाते हैं अपनी स्लाइड पर जो बेसिकली क्वेरीज बच्चों की आ रही हैं। यहाँ पर हम आ गए उस स्लाइड पर जो बेसिकली क्वेरीज हैं बच्चों की, जो बहुत सारे कमेंट्स बच्चे कर रहे हैं हमारे प्रीवियस वीडियोस पर, उनको मैं एक एक करके रिप्लाई कर देता हूँ। इस तरह की जिस भी स्टूडेंट की क्वेरी है इस वीडियो को आराम से देखिएगा, आपके क्वेरी का रिप्लाई मैं करने वाला हूँ आगे। यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अभी से लेके एडमिशन तक, जब तक आपका एडमिशन नहीं जाएगा तब तक हम जितने भी अपडेट्स यूनिवर्सिटी के आते हैं या जिस जिस तरह की क्वेरीज आपकी रहेंगी सभी के डाउट सेशन हम लोग लाते रहेंगे, आपके क्लियर करते रहेंगे और जो भी अपडेट्स आएंगे उसके वीडियो आपको प्रोवाइड करवाते रहेंगे, जिससे कि आप सभी जो भी अपडेट्स आ रहे हैं जिस भी यूनिवर्सिटी के एनटीए की तरफ से उनसे अपडेटेड रहें और आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो और आपकी एलिजिबिलिटी जो भी है वो बनी रहे और आप आराम से जो आपकी ड्रीम यूनिवर्सिटी वहाँ तक पहुँच पाए। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फर्स्ट क्या है, can I add more universities, courses and subjects. जब करेक्शन विंडो ओपन होगी तो बच्चे पूछ रहे हैं क्या जो आ, ये कोर्सेज हैं, कोर्सेज या यूनिवर्सिटीज या subjects वो ऐड कर पाएंगे क्या? बिल्कुल, आप जितनी भी यूनिवर्सिटी चाहे ऐड कर सकते हैं, जितने भी कोर्सेज चाहे ऐड कर सकते हैं, इसके लिए कोई आपसे एडिशनल चार्ज नहीं लगने वाला है। सिर्फ बात आती है यहाँ subjects पर। कुछ बच्चे subjects को रिमूव करना चाहते हैं और कुछ बच्चे subjects को ऐड करना चाहते हैं, तो आप ऐड, रिमूव, चेंज कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ पर है can I change my address, email ID, name. तो यहाँ पर आप जो address है या ईमेल आईडी है, देखिए address लास्ट ईयर एनटीए ने चेंज करने के लिए नहीं दिया था, इस बार देगा या नहीं, क्योंकि address इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है। बताता हूँ क्यों, क्योंकि पहले होता था कि address के थ्रू कम्युनिकेशन रहता था कि लेटर आते थे घर पे। अब क्या है कि ईमेल आईडी से कम्युनिकेशन हो गया है। बहुत पहले होता था हमारे टाइम पे जब हम स्कूल टाइम में थे, तो उस टाइम पर ये address कंपलसरी रहता था क्योंकि बाई पोस्ट चीज़ें भेजी जाती थी, बट अब ईमेल के थ्रू सारा कम्युनिकेशन हो रहा है। तो address अगर कहीं कुछ किसी ने मिस्टेक कर दी है तो टेंशन नहीं लेना है, ईमेल आईडी आपकी करेक्ट होनी चाहिए। लेकिन जो बच्चे ईमेल आईडी चेंज करना चाहते हैं तो वो ईमेल आईडी चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि आपने क्योंकि आपने ये जो ईमेल आईडी है इनिशियली वेरीफाई जब करवाया गया उस पर एप्लीकेशन आप नंबर सारी चीज़ें आपके उसमें रिसीव हुई होंगी, आई होंगी। अब आप यदि ईमेल आईडी चेंज करना चाहते हो, ईमेल आईडी चेंज नहीं होगी, एक बार जो ईमेल आईडी आपने दे दी है वही रहेगी। इसीलिए मैंने जब फर्स्ट वीडियो जब बनाया था, जब भी आपका फॉर्म आया था और रिलीज़ हुआ था फॉर्म फिल करने के लिए, तो वहाँ पर मैंने ये चीज़ें सारी बहुत अच्छे से आप लोगों को समझाई थी कि आप अपने जो बेसिकली कॉन्टैक्ट नंबर है, आपकी ईमेल आईडी है, इसमें किसी भी तरह की मिस्टेक नहीं करना, अपना या अपने फैमिली मेम्बर का ही ईमेल आईडी और कॉन्टैक्ट नंबर यूज़ करना है। साइबर कैफे वाले भैया का या किसी फ्रेंड का आपको यूज़ नहीं करना है, मैंने इनिशियली मना किया था। अब यहाँ पर देखिए नेम, हाँ बिल्कुल आप नेम को यदि चेंज करना चाहते हैं नेम को चेंज कर पाएंगे आप, मदर्स नेम, फादर्स नेम या अपना नेम, किसी का भी नेम चेंज करना चाहते हैं, करेक्शन विंडो ओपन एक दिन आप चेंज कर सकते हैं। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेरी पर, any additional fee for correction. तो कोई भी करेक्शन आप करेंगे जो भी एनटीए प्रोवाइड करवाता है उसके लिए कोई भी एडिशनल फी आपसे नहीं लगेगी। सिर्फ एक केस में एडिशनल फी आपको पे करनी होगी जो आपने पेपर्स लिए हैं। अब उसके बाद यदि कुछ एक्स्ट्रा पेपर्स में और आप ऐड कर रहे हैं तो जो पर पेपर के चार्जेस हैं, जनरल कैंडिडेट या जनरल कैंडिडेट या एससी या ओबीसी, जो भी कैटेगरी वाइज जो भी चार्जेस हैं, फीस है, जो भी बेसिकली एनटीए की तरफ से और जो बुलेटिन में दी गई है, उसी के अकॉर्डिंग आपसे पर पेपर एक्स्ट्रा फीस ऐड होती जाएगी और वो आपको पे करनी होगी। बट वैसे कोई करेक्शन कर रहे हैं, पेपर्स आप नहीं बढ़ा रहे हैं तो कोई एडिशनल चार्जेस नहीं लगेगा। नेक्स्ट है payment will be refunded और नॉट। यदि आप पेपर्स जैसे सब्जेक्ट किसी ने अभी सिक्स ले लिए हैं, वो थ्री करना चाहता है या फोर करना चाहता है उसमें, तो क्या उस केस में बच्चे पूछ रहे हैं कि payment जो है उनकी रिफंड होगी? तो यहाँ पर बिल्कुल क्लियर कट एनटीए ने लास्ट ईयर भी मेंशन किया हुआ था कि जो फीस है आपकी करेक्शन जब भी आप कर रहे होंगे, जो आपने ऑलरेडी पे कर दिए वो रिफंडेड नहीं है, वो रिफंड नहीं की जाएगी। Okay, photo and sign not visible, बच्चों की दो तीन दिन से प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रही है कि जो बच्चे फॉर्म फिल कर रहे हैं लास्ट टू थ्री डेज में, उन्होंने उनका जो जब भी वो पीडीएफ डाउनलोड कर रहे हैं तो फोटो एंड साइन उनका विजिबल नहीं है, वहाँ पर बच्चे बच्चों को ऐसे क्रॉस शो हो रहा है। ओके, तो आप परेशान मत हो क्योंकि ये आपका ऑलरेडी डेटा सेव हो चुका है एनटीए के पास, वो थोड़ा सा कुछ टेक्निकल ग्लिच है जिस वजह से आपको फोटो और साइन नहीं शो हो रहा है। आफ्टर टू थ्री डेज आप लॉग इन करके अगेन इसको चेक करिएगा, ये आपको शो हो जाएगा। यदि शो नहीं होता है तो आप करेक्शन विंडो ओपन होगी, देन आप इसको ठीक कर सकते हो। उस टाइम पर फोटो और साइन अपलोड करने का ऑप्शन आपके पास रहेगा, आप वहाँ पर अपलोड कर पाएंगे। नेक्स्ट है करेक्शन विंडो डेट, कि करेक्शन विंडो की डेट क्या होने वाली है। मैंने अपने प्रीवियस वीडियोस में भी आपको बताया हुआ है कि जो करेक्शन विंडो की डेट है वो twenty eight and twenty nine March, twenty eight and जो twenty twenty eight and twenty nine March है वो आपकी रहने वाली है। ये डेट फिक्स्ड नहीं है, ये डेट चेंज भी हो सकती है। यदि लास्ट डेट जो बेसिकली CUET का फॉर्म फिल करने की है यदि वो एक्सटेंड की जाती है तो आपकी ये जो डेट है ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन मार्च ये भी एक्सटेंड हो सकती है। तो ये फिक्स्ड नहीं है, इसलिए अपडेटेड रहना। यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जिससे कि जब भी हम आ, आपके लिए वीडियोज़ बनाएंगे, कोई इसकी करेक्शन विंडो से रिलेटेड इसकी डेट एक्सटेंड होती है या करेक्शन कैसे करना है, जब भी करेक्शन विंडो ओपन होगी उस टाइम पर हम वीडियो बनाएंगे या हो सकता है लाइव सेशन करेंगे कि आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा समझा देंगे किस तरह से करेक्शन करना है करेक्ट वे में, जिससे कि आपकी किसी भी तरह की मिस्टेक ना हो और आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से जिस भी यूनिवर्सिटी में आपने अप्लाई किया है उस यूनिवर्सिटी के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से आप आउट ना हो। ओके, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया, अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट वीडियो इतनी मेहनत करके बना रहे हैं थोड़ा सा तो अगर जो टीम है हमारी इतना मेहनत कर रही है, यदि आप लाइक करेंगे तो थोड़ा उनको मोटिवेशन मिलता है, मोटिवेट होते हैं वो। ओके, सो वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो उन सभी बच्चों के साथ भी शेयर कर दीजिए जो भी आपके बैचमेट्स हैं, क्लासमेट्स हैं, यदि कोई ग्रुप है आपका स्कूल्स का या कोचिंग इंस्टीट्यूट का बना हुआ वहाँ पे भेज दीजिए, जिससे कि उनको जो इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो वो उनको रिप्लाई मिल जाए उनका। और जो बेसिकली मैंने ये पीडीएफ में अभी आपको बताया था तो वहाँ पर आपको क्या-क्या चीज़ें चेक कर लेनी है मैंने आपको पहले ही बता दिया है। यहाँ पे ये सेक्शन जो बेसिकली ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत अच्छे से सभी बच्चे चेक कर लेना। मैं फिर से इसको रिपीट कर दे रहा हूँ, ये पेपर्स वही लेना जो यहाँ पर रिक्वायर्ड हैं।
ऐसा नहीं है कि पैसे बचाने के लिए आप यहाँ पे पेपर्स जो हैं आप कम ऐड करें और फिर यहाँ पे ज़्यादा के पेपर्स की रिक्वायरमेंट हो, जैसे आप पे थ्री आप ऐड किया बट यहाँ पे फोर पेपर या फाइव की रिक्वायरमेंट हो सकता है जिस भी कोर्स के लिए आपने अप्लाई किया है, तो आप उस यूनिवर्सिटी के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से आउट हो सकते हो, तो आपका CUET एग्जाम देने का कोई मतलब ही नहीं है। इसलिए आप ये पेपर जो रिक्वायर्ड हैं वही पेपर्स यहाँ पे ऐड करने हैं। ओके, सो फर्दर किसी भी तरह की आपकी कोई भी क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में लिखिए वीडियो के, हमारी टीम आपको विद इन 24 आवर्स रिप्लाई करेगी। एंड uh, हमारा एक टेलीग्राम चैनल है जिस पर हम लोग प्रीवियस ईयर के पेपर्स, जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं वो विद सोल्यूशन प्रोवाइड करवाएंगे, और जो लेटेस्ट सिलेबस है एनटीए का, जो लेटेस्ट सिलेबस है एनटीए का सभी subjects का इंग्लिश एंड हिंदी में, वो भी वहाँ पर अपलोड कर दिया जाएगा। तो आपको जो अपडेट्स आ रहे हैं, जो वीडियो हम लोग बनाते हैं, किसी भी तरह का कोई लेटेस्ट अपडेट आता है वो भी वहाँ पर अपडेट कर दिया जाता है। तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। इस टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पिन कमेंट में भी मिल जाएगा।